नमस्कार दोस्तों, welcome back. बात करेंगे क्रिप्टो मार्केट से जुड़ी आज की कुछ बड़ी और लेटेस्ट अपडेट्स की। तो आते हैं सबसे पहली अपडेट की ओर जो यहाँ पर ब्राज़ील से जुड़ी। और ब्राज़ील की अगर हम बात करें, थोड़ा यहाँ पर क्रिप्टो को लेकर जो माहौल है वो पॉजिटिव बना हुआ है और ब्राज़ीलियन कंपनीज यहाँ पर क्रिप्टो को लगातार परचेस करते हुए नजर आ रही है। और अगर हम अक्टूबर के मंथ की बात करें, यहाँ पर आप देख सकते हैं अगेन यहाँ पर जो क्रिप्टो परचेसिंग है वो एक हाई अमाउंट में कंपनीज के द्वारा की गई है, जहाँ पर organisation registered that almost 42,000 companies purchase some kind of crypto currency during October. अगर हम अक्टूबर के मंथ की बात करें, 42,000 से ज़्यादा कंपनीज ऐसी है जिन्होंने यहाँ पर क्रिप्टो करेंसी में INVEST किया हुआ है और क्रिप्टो करेंसी को बाय किया हुआ है। और हम यहाँ पर ये बात कर रहे हैं अक्टूबर के मंथ की। अगर हम यहाँ पर कंपेयर करें सितंबर के मंथ से, तो ये जो आंकड़ा था वो ऑलमोस्ट 40,000 के आसपास था, लेकिन यहाँ पर ये जो आंकड़ा है वो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। मतलब ब्राज़ील की जो कंपनीज है वो यहाँ पर इंटरेस्टेड नजर आ रही है क्रिप्टो करेंसी में और लगातार वहाँ पर उनके द्वारा जो बाइंग है क्रिप्टो करेंसी की वो की जा रही है, जो एक पॉजिटिव साइन है यहाँ पर ब्राज़ील के लिए। क्योंकि अगर हम ब्राज़ील की बात करें, इनकी जो गवर्नमेंट है वो थोड़ी यहाँ पर सपोर्टिव नजर आ रही है ब्राज़ील में। ब्राज़ील में जो क्रिप्टो को लेकर लीगल फ्रेमवर्क है वो भी यहाँ पर तैयार किया जा रहा है। मतलब एज अ पेमेंट मेथड यहाँ पर क्रिप्टो को यूज किया जा सकता है, बीटीसी को यूज किया जा सकता है। लेकिन अगर हम यहाँ पर बात करें लीगल टेंडर की, जैसा कि एल सल्वाडोर में देखने को मिला है, वैसा तो पॉसिबल नहीं है, लेकिन उसके बावजूद यहाँ पर इसे एज अ पेमेंट एक्सेप्ट किया जाएगा। तो ये एक पॉजिटिव अपडेट है और इसी वजह से अगर आप देखें जो कंपनीज है वो यहाँ पर लगातार क्रिप्टो करेंसी को बाय करते हुए नजर आ रही है। जहां पर अगर हम ग्लोबली देखें तो काफी ज्यादा नेगेटिविटी यहां पर देखने को मिल रही है वर्ल्ड वाइड क्रिप्टो करेंसी को लेकर, जब से एफटीएक्स का यहां पर कोलैप्स देखने को मिला है। अगर हम ब्राजील की बात करें, सबसे बड़ा एक्सचेंज यहां पर ब्राजील का कौन सा है, तो वो है मेर्काडो बिटकॉइन। इसके अलावा अदर एक्सचेंजेस की बात करें, इतना ज्यादा वॉल्यूम वहां पर देखने को नहीं मिलेगा। और अगर हम यहाँ पर इनकी पॉपुलेशन की बात करें और अगर हम यहाँ पर आंकड़े की बात करें, 10 मिलियन से ज्यादा ब्राजीलियंस ऐसे हैं, मतलब पॉपुलेशन का अबाउट 5% हिस्सा है जो यहाँ पर क्रिप्टो एसेट्स में ट्रेड करता है। और अगर हम लार्जेस्ट सेंट्रलाइज एक्सचेंज की बात करें ब्राजील का, तो वो है यहाँ पर मेर्काडो बिटकॉइन। और उसके भी अगर हम यूजर्स की बात करें तो वो ऑलमोस्ट यहाँ पर 3 मिलियन यूजर्स हैं। इंटरनेशनल प्लेयर्स की अगर हम बात करें, अगर हम कॉइनबेस की बात करें, जेमिनी की बात करें, तो इतनी ज़्यादा प्रेजेंस यहाँ पर ब्राज़ील में इनकी नहीं देखने को मिल रही है, जिस वजह से इतना ज़्यादा इंपैक्ट यहाँ पर एफटीएक्स कोलैप्स का मार्केट पर ब्राज़ील के देखने को नहीं मिला है। जो यहाँ पर लोग क्रिप्टो में ट्रेड करते हैं उनको इतना ज़्यादा इंपैक्ट देखने को नहीं मिला। इसी वजह से ब्राज़ील में क्रिप्टो को लेकर जो पॉजिटिविटी है वो अभी यहाँ पर देखने को मिल रही है। और वर्ल्ड वाइड अगर हम देखें तो थोड़ी सी यहाँ पर चिंता जरूर है। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पर अगली अपडेट की, नाइजीरिया से जुड़ी ये अपडेट है, जहां पर नाइजीरिया एक और कंट्री बनने वाली है जो यहां पर बिल पास होने वाले हैं, उसमें यहां पर गवर्नमेंट अप्लाई करने वाली है क्रिप्टो ट्रांजैक्शन पर tax. Nigerian finance bill has provisions allowing Government to tax crypto transaction, जहाँ पर अगर हम इस कंट्री की बात करें, ये एक और कंट्री बनने वाली है, क्योंकि इससे पहले अगर हम देखें पाँच से छः कंट्रीज ऐसी हो चुकी है जो इस प्रकार का जो टैक्स है वो अप्लाई करते हुए नजर आ रही है। मतलब यहाँ पर जो गवर्नमेंट है वो ई कॉमर्स ट्रांजेक्शन से और ज़्यादा रिवेन्यू निकालने की कोशिश कर रही है, जिस वजह से यहाँ पर नाइजीरिया की जो गवर्नमेंट है वो भी अब टैक्स अप्लाई करने वाली है क्रिप्टो ट्रांजेक्शन के ऊपर भी। मतलब छः अदर कंट्रीज आप देख सकते हैं जो यहाँ पर पहले से ही ऐसे रूल्स को अप्लाई कर चुकी है, जिसमें अगर हम देखें साउथ अफ्रीका, केनिया भी देखने को मिलेगा। इसके अलावा अदर कंट्रीज की बात करें, आप जानते ही होंगे इंडिया में भी ऐसा हो रहा है, ऑस्ट्रेलिया, यूके, यूएस एंड कुछ और कंट्रीज है जो यहाँ पर टैक्स लगा रही है डिजिटल एसेट्स के ट्रांजेक्शन पर, जो अगर हम देखें क्रिप्टो इंडस्ट्री के लिए इतना ज़्यादा पॉजिटिव नहीं है, क्योंकि अगर आप हर एक ट्रांजेक्शन पर यहाँ पर टैक्स लगाएंगे और टैक्स भी अगर ज़्यादा होगा, क्योंकि अभी अगर हम देखें नाइजीरिया की तरफ से क्लियर नहीं किया गया है कि कितने अमाउंट ऑफ टैक्स लगाया जाएगा, लेकिन अगर हम इंडिया की बात करें वन परसेंट ऑफ टैक्स आप देख रहे हैं हर एक क्रिप्टो ट्रांजेक्शन पर देखने को मिल रहा है, जिस वजह से क्रिप्टो इन्वेस्टर्स में जो नेगेटिविटी है वो भी फैली हुई है, क्योंकि इस प्रकार का टैक्स अगर हर एक ट्रांजेक्शन पर देना पड़ेगा तो जो प्रॉफिट है वो यहाँ पर क्रिप्टो इन्वेस्टर्स का काफी कम होने वाला है। और अभी के समय की अगर हम बात करें जिस प्रकार से मार्केट मूवमेंट कर रहा है, प्रॉफिट तो वैसे भी अभी बहुत कम होता हुआ नजर आ रहा है। अगली अपडेट UK की तरफ से, UK finalise plan for crypto regulation, जहां पर UK की तरफ से ये अपडेट्स निकल कर आ रही है कि UK अब यहां पर क्रिप्टो रेगुलेशन को लेकर जो फाइनलाइज प्लान है उसको लेकर आने वाला है। मतलब काफी टाइम से यहाँ पर ये कहा जा रहा है यहाँ पर रेगुलेट किया जाएगा, उसके लिए यहाँ पर रूल्स और रेगुलेशन बनाए जाएंगे, लेकिन अब जो उनका यहाँ पर फोकस है वो देखने को मिलने वाला है। ऐसी यहाँ पर अपडेट्स निकल कर आ रही है एफटीएक्स कोलैप्स के बाद। मतलब एफटीएक्स कोलैप्स का जो इंपैक्ट है वो यहाँ पर UK पर भी देखने को मिला है, तो थोड़ी क्लैरिटी यहाँ पर वो लाना चाहते हैं। इनकी जो गवर्नमेंट है उनकी तरफ से अपडेट निकल कर आई है कि फाइनलाइज प्लान यहाँ पर क्रिप्टो के रेगुलेशन को लेकर वो बना सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पर क्रिप्टो मार्केट की, क्रिप्टो मार्केट थोड़ा रिकवर हुआ, जिस वजह से अगर हम देखें एलटीसी का प्राइस जो है वो हाईएस्ट पॉइंट तक पहुंच चुका है मई के बाद से। और अगर हम shiba inu की बात करें वो भी यहाँ पर अपने थ्री वीक के पीक पर पहुंच चुका है, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पर जो करेक्शन है वो अभी भी देखने को मिलेगा। अगर हम shiba की बात करें zero point triple zero eight का जो लेवल है उसको ये बनाकर रखता है तो उसके लिए एक पॉजिटिव साइन हो सकता है, मतलब इसे यहाँ पर ये सपोर्ट अगर बनाकर रखता है तो थोड़ा पॉजिटिव यहाँ पर होने वाला है। अगली अपडेट की अगर हम बात करें 36% ऑफ अमेरिकन्स यहाँ पर प्लान कर रहे हैं क्रिप्टो करेंसी को बाय करने के लिए नेक्स्ट सिक्स मंथ में। ऐसी यहाँ पर क्रिप्टो लिटरेसी का जो सर्वे हुआ था उसकी रिपोर्ट्स के अनुसार पता चल रहा है, मतलब काफी बड़ी संख्या हो रही है। मतलब आने वाले टाइम में भी नेक्स्ट सिक्स मंथ में भी यहाँ पर जो लोग हैं वो क्रिप्टो में कहीं ना कहीं INVEST करने की प्लानिंग करते हुए नजर आ रहे हैं। अगली अपडेट यहाँ पर रिपल से जुड़ी है। रिपल यहाँ पर फाइल करने वाला है फाइनल सबमिशन को अगेंस्ट एसईसी। और अगर हम इस केस की बात करें, काफी टाइम से ये केस चल रहा है जिसके बारे में ये कहा जा रहा है कि बहुत जल्द अब यहाँ पर ये सॉल्व होता हुआ नजर आएगा, मतलब ये केस यहाँ पर खत्म होता हुआ नजर आएगा।
और इसका जो फ़ायदा है वो यहाँ पर एक्सआरपी को देखने को मिलने वाला है। मतलब नेक्स्ट ईयर के ऑलमोस्ट यहाँ पर फरवरी के मंथ तक हो सकता है कि ये जो केस यहाँ पर चल रहा है वो सॉल्व हो जाए एसईसी और उसके साथ ही एक्सआरपी के बीच में, और उसका जो पॉजिटिव इंपैक्ट है वो यहाँ पर एक्सआरपी को देखने को मिल सकता है। मतलब इसके प्राइस में पंप की उम्मीद हम कर सकते हैं अगर यहाँ पर जो डिसीजन है, जिस प्रकार का यहाँ पर इनके सीईओ का भी स्टेटमेंट आया था कि वो हमारे पक्ष में ही होने वाला है, तो एक पॉजिटिव मूवमेंट हमें यहाँ पर एक्सआरपी के प्राइस में भी देखने को मिल सकता है। और कोई भी अपडेट पाने के लिए दोस्तों चैनल से जुड़ जाएं, साथ ही टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लें, वहां पर भी आपको क्रिप्टो से जुड़ी हर एक अपडेट सबसे पहले प्राप्त होगी। Thank you.